नमस्कार आप देख रहे हैं हुंका 24-7 और आज हम मौजूद है दिल्ली हाई कोड के पास और आज हम मिल रहे हैं ब्रश्टाचार उन्मूलन संग के राष्टी एध्यक्ष स्री डीके चोप्रा जी से तो आए जानते हैं नमस्कार सर घृष्टाचार उन्मूलन संग क्या यह और प्रियास है कि देश में सब को जो टैक्स पे कर रहे हैं उसका उचित मावदा मिलें और उनके यतने परिवारत का परिवार वह सुखी हो और वह अपनी जो परोब्म निकल पाए यही हमारा जनत तंदर का में मकसद भी यह है कि हम वोट इसे डालते हैं इसी पार्टी को डालते हैं जो हमारे सुख के लिए काम करें तो सर एक नारा है ले लडे अब लड़ रहे हैं छोरों से तो कितने चोरों से लड़ चुके है भी तक हजार व के साथ से है यह तो कोई छोटी बात नहीं है पर अपने लोग आए जब देश इजाद हो गया अपने लोग आए तो उन्हों ने इस ओर ध्यान इन दिया कि हमको देश में सबनागरी का बबने बहन बाई हैं इनका विकास करना है और इनको हमने तंग नहीं करना है सरकार टेक्स जो करती है अगर हमको तंग करके उननों पैसे कट्छे करने जा घृए हमसे पैसे लो, गाम करो और पैसे लो तो पर ऐसा नहीं हो रहा है टेक्स भी लिया जाता है तंग भी किया जाता है और महलाओं और समाज के शोजन बरकों पर अत्या चार भी के जा रहे हैं तो लूट के कहीं साधन खोले हुए हैं खोले आम लूट हो रही है सबसे बड़ा चोर किसे मानते हैं हम तो सरकार कोई चोर मानते हैं क्योंकि सरकार अगर चाहे तो देश में राम राज्य आ सकता है छाहें राम चंद्र जी का राज्य का मतलब है राम प्राइस यह चाहेंगे वैसे होगा अभी इस देश में वह रहा है कि अब देखा है तो आपको क्या लगता है देश में महिला एक कितनी शुरक्षित है मुझे लगता नहीं पर लिए बूरु रत्या चुरु हो दो कि युद्फे नुaz पलब हो जाता है इंतुजBrave ऍाव्वितलित के लगभाई की है किक्तीक मेला को किया जाता है चोगी वह कहते हैं यह तो जाने वाली है कि हमारे यहां तो रहे जो इसको हम क्यों पाले बहुते बड़ा बंच नहीं चलेगा तो इस तरह कि हमारी सोच है बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ का नारा दिया जगिया है और उसमें दोगों ग्रांट ही देते हैं मेरेको तरह लगता हुँ सारे कोई बेटियों को उनकी कोई खास हेल्प कर पा रही है आप यह देखिए कि अभी पीछे मेरी बेटी को इठाने के लिए घर पे लोग आगे 17 दिसमर को जो कि मेजर दंदन आर्मी के वीजे सेथी और किसने वेजा उसको एसीबी जीले सिंग ने वेजा उसको किसने किया उसकी जब मैं कंप्लेंट करने गया दिल्डिक औरमेंट की चाल्ड वूमन सॉचल वेलफर डिपार्टमेंट की लेडी जो है उसका नम है उसे जो है मेरे को पहले अपांटमेंट दे दी ने का वही आपने पांटमेंट दे रखे इसा को रिकॉर्टिंग है तब कि इसी बात के ओपर सारे देश को मिलने वाला है जो लेडी मुझसे नहीं मिल रही है तो किसी से भी नहीं मिलती होगी तो पबलिक डोमेन में जो लोग होते हैं उनको हरेक से मिलना जुरूरी होता है नहीं तो कैसे उनकी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं जब तक सुनेंगे समाधान की तो बाद ही बाद में आ रही है तो यह मुझे ऐसा लग रहा है कि यह फोन जो है वहां गीता सिंगला से उसको आ गया है कि डीके चोपड़ा से मत मिलो हम इसकी डड़की उठाने कहे थे और तुम इससे मिलोगी तो यह तुम्हें बढ़ जाएगी तुमको कारव करना चाहिए ताकि वो एक दूसरे से बात करें और उसको वह कर पाएं कि हम दोग इमानदार है और हम अपनी बात डंके की छोट पे कहते हैं कोटों में भी आई कोट में भी वीडियो कंफरेंसिंग की बात हुई पर ज्यादा नहीं चली क्योंकि प्रमिशन नहीं देते हैं डेन के पार जिसको आपकर आउट हो जाएगा आप देश की बात करें तो देश की बात हो रही है तो देश की बात होनी चाहिए ना अगर आप इमानदार है तो सबको लगना चीए अब मैं बिश्टा-घ्रम-लमाहासंगा राश्टीय दक्ष्यूं मुझे कोई भी कमदेंड करता है तो मैं उसको बात फोन करके उससे बात करता हूं उसको सनुवा देता हूं आपके मैटर में डीजी पी ने यह कहा तो उसके आगे वो जो करना जाए करें तो मेरा एक अपनी सरसे त्रयास है कि हम ट्रांसविंसी को शुरू करें वैसे दो गौर्ण्मेंट ट्रांसविंसी कर रही है ऑन लाइन हो गया पर यह सारे रिकॉर्ड हमारे ख़लाब यूज करने के लिए हैं हमारे रिकॉर्ड को अपडेट कर रहा हूं ने जब भी वारे ख लगाने को तो 62 क्रोड मेला हैं उनका क्या फूचर निर्भे काट में आपने देखा पूरा तीजाइं कठा हो गया पर निर्भे की माँ पड़ी लिकी नहीं है वह अपनी एक वह चला रही है संस्ता चला रही है उसको कुछ नहीं कर पाती वह कहते हैं और महिलाओं के उपर अचारों से सरकार को ज्यदा पैसे मिलते हैं इसलिए महलाओं पर अत्ता चार हो रहा है तो हम यहां से बिगल बजा रहे हैं कि महलाओं को कोई भी शोचन करें हमें बताइए हम उसके खलाफ कारवाई करेंगे यह हमारा अभी प्रोग्रम यही है कि हमारी और हमारी जो बेटी है वो भी लालम कर चुकी है वो भी वखील रहा है तो उसको उठाने आगे तो बाकी आउडिनरी लड़की की तो क्या हो सकता आत्पोचें यह अपने में एक बहुत बड़ी बात है तो मैं देशवासियों से यहां से यह कहना चाहता हूं कि किसी भी महला को या किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो अप्रोच करिए हम आपकी हर प्रोग्रम को सॉल्व करेंगे और आज तक हम कत्ते आ रहे हैं और हजारों काम हमने कर रहे हैं यह अभी आपने देखा होगा लेक्शन में फोटो अपने कर रहे हैं तो हमारा यह हमने कंदी उमर के ओपर भी काम किया आदमी दस साल से केच चल रहा है उसको पचात लाख रबे जर्माना की आप दिल्ली आएकोट उसको छोड़ने को त्यार हो रहा है तो ब्रष्टाजा जो है वह ऐसा शिष्टाजार बन गया है पैसे दो ब्रष तो सर्क क्या कारण रहा था जो कि मेजर विजय आपके घर पर आते आपको धंका आते हैं तो वहां पर प्रेडिंट का मैंने चुनाब लड़ा था और मैंने उनकी इर्रेगलर्टिस के लिए कोट में केस लगाए थे यह बैइमान है इन्होंने इर्रेगलर्टिक करके और सर लड़ाई तो यह सारा सिस्ट्म यह है कि जो इनका अड़्डा बना हुआ दिल वसंद को इन में लड़कें उठाने का उसको मैं दुष्ट करने का प्रयास कर रहा हूं और मेरे को मर्डर करने की दमकी दे चुके हैं अब जैसे आपको मैंने सुनवाय भी था माटर करने की इसको बदलने के लिए हर आत्मी को इस देश में बनना पड़ेगा और इस सक्ता से लड़ना पड़ेगा तभी समाज में तो लड़कियों को उठवाते हैं तो उनके साथ करा के जाता अब आगे क्या होता उनके साथ उनके उनका शोशन होता है जैसे बिली में आप देखिए रेप बढ़ गए तिन गुने रेप हो गए कम थोड़ी हो रहे हैं तो कोन इसके उपर इसाब पूछेगा यह बूमन महला योग बना रखे हैं नैशनल महला योग बना रखे हैं यह और जो महला संस्ता हैं बैटी एक जरसी बात हमा मा कर दिया तो महलाएं कठी नहीं हो पा रही है उनका शोशन हो रहा हूँ उनको सेगराइट किया रहा रहा और प्राम के मावाब को ढमकाया जयता है जिल की दमगिडिया। तो जब अभी मेरी बैटी की शादी नहीं हो पारी है नहीं हो पारी कोई बात ही जब होगी तब से पर मैं यह चारा हूँ कि महलाएं सभी कठी हो सब को मिलकर सरकार को समझाना चाहिए कि हम अब हमारा शोशन नहीं हो सकता अगर आप करेंगे तो आपको हम जिल के बीछ विजवा देगा तो सर आपको कहीं लगता है कि सरकारी दफ्तर में जो महिला बैठी है वही एक महिला की दुस्मन बन चुकी है क्या आप जो कहना चाहरें बड़ी बात करिया आपने ती अफारी जुद्नी महिला एं धरकारी दफ्तर में उन्साब का शोशन हो रहा है मेरी बेटी ने उनकी बात नहीं माणी इसलीक उसको गर से उठवाने के दिए ठाने वालों गो कहा गया है और महिला का शोषन होता है उसको बोलने के दिया जुषन इसी क्राउंट में होती है उसको लेट आना जल्दी जाने की परमिशन भी सी गराउंटे दी जाती है तो महिला को शोज़ा एक मट्टू नाम का आदमी है जो शास्री बन उसमें लाउ मिनिस्ट्री में काम कता है वो अडिशनल सेक्टरी है और उस लेवल का आदमी ये काम चला रहा है तो आप संजें अ बैठी है वहां पे तो सब श्वाती जाहिन तो वो सारे लोगी ये काम करवा रहें अगर वो नहीं करवा रहे होते हैं यह जो जो रिविशनल कर वाती है इसलिए उनको पता सरकात वोड़े दिन बाद छोड़ लेगी हमारे कांप चलता लेगा बश्यों लोगों का नाम नह करने का प्रयास करिए बहुत कुछ का अभी चर्चा नहीं हो सकती पर महलां पे शोचन हो रहा है और मेरी बेटी को 17 जिसमर्ट को ठाने का प्रयास किया मेरे मेरे को छिल्पा शेंट्री डिरेक्टर बिल्ली गौर्डमेंट ने मिलने से मना किया और उसके लिए मैंने आप देश के समाज के कल्यान के लिए काम से लड़ाय अब आगे कहां तक जाएगे मेरा मतर हो जाएगा जैसा कि मिल चुकी हो लड़ी चार बार तो पुलिस वाले खड़े को पिटवा चुके मेरे को तो यह तो आप देखिए हम तो चाहते हैं कि दिया जल रहा है इसका चिराग चले और सारे देश की मैलां सुर्प्षी तो और उनको लगे कि हम गर से बाती है तो सर मलब अगर कुछ महिला आए आए आपके साथ और फाइट करने के लिए तो आप से जुड़ेगी कैसे मेरा फोन नमर सारा है मेरा फेस्बूक के नाम से मेरा फेस्बूक है आप जिस लड़ाई को लड़ रहे है उस पर विजय हासी लो और आदमी कोई आगे ना बढ़ता है आप जिस लड़ाई को लड़ रहे है उसमें विजय हासी लो और आपने इतनी सारी जान करें दिए इसके लिए धन्यवाद तो यह जो चिराग जिलाए डीके चोपरा जी ने देखते यह कहां तक जाएगा और क्या भारत की 62 करोड महिलाए आगर अपने हक के लिए लड़ा इसी के साथ इस पर फैसला लेगा यह आगे देखेगे मैं निशांत कुमार अपनी सयोगी स्निहा पांडे के साथ हुंका 24-7 दिल्ली हाई कोर्ट